हेलो गाइज, मैं Rakmo sharma और आज की इस वीडियो में मैं आपको एग्जैक्टली Step-By-Step अपने इस फ़ोन की स्क्रीन पे दिखाने वाला हूं कि कैसे आप CoinDCX के अंदर 100 रुपये सक्सेसफुली deposit कर सकते हैं। देखो, जब भी आप अपने यहाँ पे जाके ऐड फंड्स पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो 500 रुपये की है मिनिमम। आप देख सकते हो यहाँ पर मिनिमम 500 रुपये, मैक्सिमम 5 लाख। तो यहाँ पे हम 100 रुपये करने वाले हैं। आपको यहाँ पे 500 का 500 ऐसे ही पड़ा रहने देना है, कुछ भी नहीं छूना, 500 यहाँ पे डाल के छोड़ देना है, कंटिन्यू टू पे कर देना है। उसके बाद नेट बैंकिंग यहाँ पे एक ही ऑप्शन है, दूसरा कोई ऑप्शन नहीं, कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। और उसके बाद आप देख सकते हैं ऐसा कुछ इंटरफेस आपको यहाँ देखने को मिलेगा। ये जो डिटेल्स हैं इस बैंक अकाउंट में, ये बैंक अकाउंट हमें दे रखा है, इस बैंक अकाउंट में हमें पैसे ट्रांसफ़र करने हैं। तो आपको कुछ नहीं करना, इसे यहाँ पे आ जाना अपनी होम स्क्रीन पे और अपने जो बैंक में, जिस भी बैंक में आपका अकाउंट है उस बैंक ने आपको ज़रूर एक ऐप दी होगी deposit करने के लिए, मतलब कुछ भी करने के लिए एक ऐप दी होगी, बैंकिंग की ऐप। मेरे कोटक में अकाउंट है तो ये कोटक की ऐप मेरे को मिली है, तो इस ऐप में जाके आपको अपनी, मतलब जो भी ऐप का अकाउंट में, जो भी बैंक में आपका अकाउंट है उस ऐप को खोलना है और वहाँ पर transfer money, send money, send money to beneficiary, ऐसा कुछ जो भी मनी होगा जहाँ पे आपको सेंड मनी का कुछ हो सिस्टम, मनी आपको ट्रांसफ़र करनी है, बेसिकली किसी को देनी है, भेजनी है, तो आपको, मुझे ये मिल चुका है ट्रांसफ़र मनी, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। और इसके बाद आपको यहाँ पर जैसा कि आप देख सकते हैं सेंड मनी, रिसीव मनी और काफ़ी काफ़ी सारे फालतू के ऑप्शन है, उसके हमें ज़रूरत नहीं है, हमें मनी सेंड करनी है। सेंड मनी पे क्लिक करना और हमेशा आपको वन टाइम ट्रांसफ़र करना है। वन टाइम ट्रांसफ़र अगर आपके में नहीं दिखा रहा तो आपको बस इतना ध्यान रखना है कि आपको जो डिटेल्स हैं उन्हें सेव वगैरह नहीं करना, आपको ऐसे ही ट्रांसफ़र करना है। वन टाइम ट्रांसफ़र मतलब एक ही बार आपको ट्रांसफ़र करना है, डिटेल्स को, बैंक डिटेल्स को सेव वगैरह करके नहीं रखना। अकाउंट नंबर पर आपको क्लिक कर देना है और यहाँ पर आप देख सकते हैं सेलेक्ट बैंक में आपको ये बैंक ढूंढनी है जो हमें CoinDCX ने यहाँ पर दे रखी है। ये इक्विटास स्मॉल फाइनेंस करके कुछ बैंक है, ये बैंक नेम आप देख सकते हैं, तो हमें ये ढूंढना है। और आप देख सकते हैं यहाँ पे कोई भी इक्विटास करके बैंक नहीं दे रखी है, तो आपको टेंशन वाली कोई बात नहीं है। अदर बैंक्स पे क्लिक कर देना है, अदर बैंक्स पे क्लिक कर देना है। IFSC मांगेगा, IFSC हमें दे रखा है यहाँ पे, ये रहा IFSC code, यहाँ से कॉपी कर लेना है। वापस आना स्क्रीन पे, IFSC code यहाँ पर पेस्ट कर देना है। बैंक अकाउंट नंबर मांग रहा है, ये यहाँ पर इन्होंने अपने आप ही ले लिया ये सब जो भी लेना था। IFSC code मेरा पेस्ट करने के बाद बैंक अकाउंट नंबर मांग रहा है, आपको यहाँ जाके बैंक अकाउंट नंबर ये रखा है, ये अकाउंट नंबर यहाँ से कॉपी कर लेना है, ये बैंक अकाउंट है यहाँ से कॉपी कर लेना है और यहाँ पर जाके इसको पेस्ट कर देना है। फिर कंफर्म पे क्लिक करके इसे भी पेस्ट कर देना है। अकाउंट टाइप मांग रहा है, अकाउंट टाइप में आप देख सकते हैं कोई भी अकाउंट टाइप यहाँ पर हमें जो है नहीं दे रखा, हमें किसी भी तरह का अकाउंट टाइप यहाँ पर नहीं दे रखा, तो आपको यहाँ पे भी घबराने जैसी कोई ऐसी टेंशन वाली बात नहीं है। आपको यहाँ पे अकाउंट टाइप में अगर कुछ भी समझ नहीं आ रहा, करंट को आपको सेव कर लेना है, करंट को ही आपको ले लेना है, कोई ऐसी दिक्कत वाली बात नहीं है, करंट आप ले सकते हैं। बेनिफिशियरी पे जाने के बाद बेनिफिशियरी में आपको यहाँ दे रखा है, ये बेनिफिशियरी, ये रहा बेनिफिशियरी नेम, रिसिप्ट नेम, यहाँ पे हमें रिसिपेंट नेम कॉपी कर लेना है और यहाँ पे बेनिफिशियरी में जाके इसको पेस्ट कर देना है, NTPL है। ट्रांसफर अमाउंट, अब यहाँ पर आपको 100 रुपये डाल देना है, ठीक है। वहाँ पर हमने 500 रुपये, आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ पर हमने 500 रुपये का ये जो है डिपॉजिट रिक्वेस्ट वो उठाया हुआ है 500 रुपये का, लेकिन हम ट्रांसफ़र कर रहे हैं वहाँ पर 100 ही रुपये। तो आप देख सकते हैं मैंने यहाँ 100 रुपये डाल दिया। रिमार्क को आपको कभी भी खाली नहीं छोड़ना। रिमार्क में जाके आपको यहाँ पर ये रिमार्क दे रखा होगा, ये रिमार्क है, ये फ़ोन नंबर होगा आपका, इसके आगे रिक्वायर्ड भी लिखा हुआ है, इसीलिए ध्यान से, ताकि आपको रिमार्क हमेशा यहाँ पर से ये है, इससे कॉपी कर लेना है रिमार्क और यहाँ पर जाके रिमार्क को पेस्ट कर देना है। ये फ़ोन नंबर ही होगा आपका। 100 रुपये अमाउंट डालना है आपको, कंटिन्यू कर देना है। और यहाँ पे लिख रखा है वन टाइम ट्रांसफ़र IMPS। आपको ध्यान रखना है यहाँ पर खास करके ये चीज़ लिखी हुई है only IPS, use only IPS, IMPS only, sorry use IMPS only. तो आपको ध्यान रखना खास कि आपको IMPS से ही ट्रांजैक्शन करनी है और कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद ये देख सकते हैं आप NTPL, ये बैंक अकाउंट, अदर बैंक्स और करंट बैंक अकाउंट, कंफर्म पे कर देना है। और यहाँ पे आपको अपना MPIN डालना है, जो कि आपको ही पता होगा आपका MPIN, वो आपको यहाँ पर डाल देना है। तो मैंने वहाँ पर अपना MPIN डाल दिया और मेरे को यहाँ ये मैसेज भी आ चुका है कि 100 रुपये मेरे डेबिट हो चुके हैं। तो मेरे 100 रुपये यहाँ से जा चुके हैं CoinDCX की तरफ, ठीक है। तो मैं अगर आपको ये दिखाऊँ ध्यान से, ये मेरी पेमेंट सक्सेसफुल हो गई है और ये रेफरेंस नंबर है, आपको ध्यान रखना है। ये रेफरेंस नंबर आपको एग्जैक्ट उठा के CoinDCX में आके यहाँ पर डालना है, एंटर रेफरेंस पे क्लिक करके, और यहाँ पर वो एग्जैक्ट रेफरेंस नंबर जो है वो आपको डालना है, जो कि आपको यहाँ पे या तो रेफरेंस नंबर होगा या UTR number, RRN number, transaction ID, जो कुछ भी होगा, रेफरेंस नंबर मुझे यहाँ लिखा हुआ है, ये आपको एग्जैक्ट लाके वहाँ पे डालना है। तो मैं एक बार इसको डाल दे रहा हूँ, फिर हम बात करते हैं। तो मैंने अपना यहाँ पर रेफरेंस नंबर एग्जैक्टली डाल दिया है जो मुझे CoinDCX ने दिया था। सबमिट पे क्लिक कर देना है और आप यहाँ देख सकते हैं ये सब, यहाँ पे कंफर्म पे क्लिक कर देना है और यहाँ पर ओके पे क्लिक कर देना है। तो आप यहाँ देख सकते हैं 500 रुपये की डिपॉजिट रिक्वेस्ट मेरी उठी है, ठीक है। 500 रुपये की डिपॉजिट रिक्वेस्ट उठी है। तारीख भी आप देख सकते हैं 21 अगस्त 2022 1:12, ठीक है। आप यहाँ देख सकते हैं 1:13 अभी फिलहाल हो रखा है। ये ऊपर आप टाइम देख सकते हैं। मैंने अभी ये डिपॉजिट रिक्वेस्ट उठाई है 500 रुपये की है जो कि, और मैंने आपको यहाँ पर जाके दोबारा दिखा दूँ, 100 रुपये ही ट्रांसफ़र करे हैं, 100 रुपये ही ट्रांसफ़र करे हैं। 500 रुपये की डिपॉजिट रिक्वेस्ट उठा दी है और आप देख सकते हैं तारीख भी 21 अगस्त 2022 1:11, अभी 1:13 हो रखे हैं। 1-2 मिनट में मुझे जो बेनिफिशियरी नेम वो रेफरेंस आईडी डालनी थी उसमें लग गया। तो आप देख सकते हैं 500 रुपये की डिपॉजिट रिक्वेस्ट उठी है। अब इसके बाद होता क्या है वो मैं आपको अभी दिखाता हूँ कि क्या होता है। ये 500 रुपये की उठी है, होता क्या है वो जस्ट आपको अभी दिखाता हूँ मैं। तो जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं मेरे 97 रुपये थे, अब 197 हो गए हैं। 100 रुपये का डिपॉजिट सक्सेसफुली हो चुका है। हमने जब यहाँ देखा था 1:13 या 14 कुछ मिनट हो रहे थे तब हमने यहाँ पर देखा था, और अब आप यहाँ देख सकते हैं आज की तारीख है 21 अगस्त 2022 2:26 पे। आप यहाँ देख सकते हैं लास्ट जो विड्रॉल हुआ था वो 29 जुलाई को हुआ था। उसके बाद यहाँ पर कोई भी ट्रांजैक्शन नहीं करी गई है और जो भी ट्रांजैक्शन हुई है आज हुई है। देखो 2:11 2:26 पे, 2:26 पे CoinDCX ने क्या करा, 500 रुपये का जो मेरा डिपॉजिट रिक्वेस्ट था उसे तुरंत रिजेक्ट करके और तुरंत के तुरंत ही देखो 2:26 और 2:26 तुरंत ही 100 रुपये का नया डिपॉजिट रिक्वेस्ट बना के और मेरा 100 रुपये का जो डिपॉजिट है वो सक्सेसफुली कर दिया। देख सकते हैं आप, आज की डेट है 31 अगस्त और 2:26 हो रहे हैं। और जैसा कि मैंने आपको दिखाया ही था, बताया ही था, 1:13 या कुछ 14 मिनट पे हमने करी थी, मतलब जो डिपॉजिट करा था वो। और अब आप यहाँ देख सकते हैं लगभग 1 घंटे 15-20 मिनट के आसपास, आप समझ सकते हैं 1.5 घंटा समझ सकते हैं आप, 1.5 घंटे में मेरा 100 रुपये का डिपॉजिट ये कंप्लीट हो चुका है सक्सेसफुली। आप देख सकते हैं 97 रुपये थे, 197 हो गए और डेट भी वही है 21 अगस्त 2:26, सब कुछ है। और CoinDCX ने बस क्या करा, 500 रुपये का जो डिपॉजिट रिक्वेस्ट मैंने उठाया था उसको कट करके 100 रुपये का अपने आप बना दिया एक। मैंने कुछ छुआ नहीं है, उसके बाद मैंने कुछ भी नहीं छुआ, CoinDCX ने ये अपने आप करा है, ठीक है। आप यहाँ देख सकते हैं। तो आपको भी बस इतना ही करना है, अपने बैंक की ऐप को खोलना है, वहां पर बस अमाउंट बदलना है, सब कुछ आपको सेम रखना है। अगर आप यहाँ 500 रुपये की जगह 2000 डाल देते, 3000 डाल देते, तब भी ये डिपॉजिट रिक्वेस्ट कैंसिल कर देता CoinDCX ये वाली अपने आप, और 100 रुपये की एक नई बना देता उसी समय और डिपॉजिट सक्सेसफुल हो जाता। आप कितना भी यहाँ पर अमाउंट डिपॉजिट रिक्वेस्ट का डाल दें, लेकिन जब आप जो लास्ट में जो रेफरेंस आईडी डालते हैं ना, वो रेफरेंस आईडी वेरीफाई करी जाती है कि उस रेफरेंस आईडी से कितने रुपए का डिपॉजिट करने की कोशिश करी गई थी, कितने रुपए एग्जैक्ट उतने ही रुपए आपके डिपॉजिट होंगे, कोई कम नहीं कोई ज्यादा नहीं। तो ये होता है यहाँ पर आप 100 रुपए का डिपॉजिट सक्सेसफुली यहाँ पर कर सकते हैं। मैंने आपको दिखा दिया, जो भी आप अमाउंट डालेंगे वो रिजेक्ट हो जाएगा और CoinDCX नया बना के आपका उतने रुपए का डिपॉजिट कर देगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर ये चीज़, ये पॉसिबल है, हो सकती है, Step-By-Step मैंने आपको दिखा दिया। तो इतना ही था आज की इस वीडियो में। अगर आपको इस वीडियो से कुछ ना कुछ जानने को मिला तो आप इस वीडियो को लाइक जरूर कर सकते हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, सब्सक्राइब करे बिना बिल्कुल ना जाएं, सब्सक्राइब जरूर करें। हमारे 1000 सब्सक्राइबर होने वाले हैं, जल्द से जल्द करवाएं। हमारी वेबसाइट विजिट करना चाहते हैं, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है सब कुछ, आप हमारी वेबसाइट विजिट कर सकते हैं, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी। CoinDCX download करना चाहते हैं उसकी भी लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और thanks for watching this video. अपना ध्यान रखें, मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में।